कहानी की शुरुआत में ही हम गौरव कपूर नाम के एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर को देखते हैं, जो कि मियामी में रहता है और वही के ही एक कंपनी में जॉब करता है। और गौरव एक बहुत ही वेल डिसिप्लिन्ड इंसान था। उसे हमेशा हर चीज तरीके से करना अच्छा लगता था और गौरव अब शादी करके सेटल होना चाहता था। गौरव के ही को वर्कर थी काव्या और गौरव काव्या को बहुत पसंद करता था और काव्या गौरव को एक अच्छा दोस्त मानती थी। काव्या को एडवेंचरस लड़के पसंद थे जो कि रिस्क लेना पसंद करते हो, इसीलिए काव्या गौरव के फीलिंग्स को रेसिप्रोकेट नहीं किया करती थी। दूसरी तरफ हम ऋषि नाम के एक स्पाई को देखते हैं और ऋषि बिल्कुल गौरव की तरह ही दिखता है, जो कि यूनिट एक्स नाम के एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता था और इस ऑर्गेनाइजेशन के हेड थे विजय सक्सेना और विजय के कहे हुए मिशंस पर ही ऋषि और बाकी के टीममेट्स काम किया करते थे। और ऋषि और याकूब नाम का एक और टीममेट बैंकॉक में ऐसे ही एक सीक्रेट मिशन पर काम कर रहे थे और इसी दौरान याकूब के हाथों एक इनोसेंट आदमी की मौत हो जाती है, जिस बात से ऋषि काफी गुस्सा हो जाता है और ऋषि और याकूब में कहा सुनी हो जाती है। इसके बाद ऋषि मुंबई वापस आता है और उसे अब ऐसी जिंदगी अच्छी नहीं लग रही थी, उसे एक नॉर्मल जिंदगी चाहिए थी। इसीलिए ऋषि विजय से बात करता है और कहता है कि वो ये जॉब छोड़ना चाहता है और ये कहकर ऋषि वेकेशन के लिए चला जाता है। दूसरी तरफ विजय को ऋषि की ये बात अच्छी नहीं लगती, लेकिन वो ऋषि को कुछ कह भी नहीं पाता। दूसरी तरफ हम गौरव को देखते हैं जिसे कुछ काम के सिलसिले में मुंबई आना पड़ेगा और गौरव इस बात से कुछ ज्यादा खुश तो नहीं था, लेकिन उसे मजबूरन मुंबई आना ही पड़ता है। दूसरी तरफ ऋषि गोवा में था, लेकिन वो जिस घर में रह रहा था उस घर में किसी ने बॉम्ब रख दिया था और ऋषि को भी ये बात पता चल चुकी थी, इसीलिए ऋषि की जान बच जाती है। और ऋषि को समझ में आता है कि विजय ने ही ऐसा कुछ किया है और वो जाकर विजय से मिलता है और उसका पीछा छोड़ देने के लिए कहता है। विजय ऋषि को कहता है कि ऋषि उसके लिए एक आखिरी काम कर दे, जिसके बाद ऋषि हमेशा के लिए आजाद हो जाएगा। विजय कहता है कि एक मिनिस्टर है जिस पर ऋषि को नजर रखना पड़ेगा। विजय का कहना है कि ये मिनिस्टर एक करप्ट इंसान है और उसके गलत कामों के वजह से देश को बहुत नुकसान पहुंच रहा है। और विजय कहता है कि ऋषि को उस आदमी के सेल फोन से कुछ डेटा एक हार्ड ड्राइव में कॉपी करना पड़ेगा और वो हार्ड ड्राइव विजय को देना पड़ेगा। इसके बाद ऋषि का काम खत्म हो जाएगा और ऋषि भी आजाद हो जाएगा। और विजय की सारी बातें सुनकर ऋषि एक आखिरी बार उसकी मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। इसके बाद ऋषि और उसका एक और टीममेट याकूब इस काम के लिए जाते हैं और उस मिनिस्टर से मिलकर ऋषि उसका फोन चोरी कर लेता है। और फिर इसके बाद ऋषि गौरव कपूर नाम के एक डेटा एनालिसिस से मिलता है और ये पता चलता है कि ये गौरव कपूर कोई अलग ही इंसान है। और इसके बाद गौरव ऋषि से मिलकर उसे कुछ जरूरी डेटा देने वाला था, लेकिन इसके बाद ही याकूब गौरव को मार डालता है और ये देखकर ऋषि बिल्कुल हैरान हो जाता है। याकूब कहता है कि विजय ने यही इंस्ट्रक्शन दिया था और इसके बाद जब ऋषि और याकूब वहाँ से जाने वाले थे तब याकूब को विजय मैसेज करता है कि याकूब ऋषि को भी मार डाले। और फिर विजय के इंस्ट्रक्शन के मुताबिक जब याकूब ऋषि को मारने वाला था तब ऋषि अपनी जान बचाकर याकूब के हाथों से भाग जाता है और याकूब दूर से ऋषि पर गोली चलाता है, लेकिन वो गोली ऋषि के पॉकेट में रहने वाले एक हार्ड ड्राइव में लगता है और इन सब में वो हार्ड ड्राइव डैमेज हो जाती है। इसके बाद फिर भी ऋषि उस हार्ड ड्राइव से डेटा कलेक्ट करने की कोशिश करता है और ऋषि को समझ में आता है कि दरअसल इस हार्ड ड्राइव के अंदर विजय के खिलाफ ही कुछ सबूत है और इसीलिए विजय को वो हार्ड ड्राइव किसी भी हालत में चाहिए था। और ऋषि विजय को कॉल करता है और कहता है कि विजय उसका पीछा छोड़ दे और वो उस हार्ड ड्राइव को अपने पास सेफ रखेगा। ये कहकर ऋषि गौरव कपूर के ही आइडेंटिटी लेकर और उसके सारे डॉक्यूमेंट्स इस्तेमाल करके मायामी चला आता है और गौरव कपूर के आइडेंटिटी से वो मायामी में रहने लगता है। और प्रेजेंट के जो गौरव को दिखाया जाता है उसकी कहानी और ऋषि की कहानी में पाँच साल का डिफरेंस था। और फिलहाल ऋषि उर्फ गौरव मुंबई में अपने ऑफिस के काम से आया था और इसी दौरान ऋषि की कार की एक्सीडेंट हो जाती है और एक वीडियो बनाया जाता है और वो वीडियो काफी वायरल होता है और इसी वीडियो में विजय और उसके बाकी टीम मेंबर्स ऋषि को देख लेते हैं और वो लोग ऋषि के बारे में सारी इंफॉर्मेशन निकालते हैं और विजय को ये पता चलता है कि ऋषि गौरव कपूर के नाम से मायामी में रह रहा है। और मायामी में विजय के कांटेक्ट में जितने भी सारे लोग थे विजय उनसे बात करता है और उनके ही एक लोकल मेंबर जिग्नेश कोको नाम के एक आदमी को गौरव उर्फ ऋषि को मारने के लिए उसके घर भेजता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मायामी में काव्या के पेरेंट्स आए हुए थे और ऋषि उर्फ गौरव उनसे मिलता है और गौरव चाहता था कि वो काव्या और उसकी शादी के बारे में काव्या के पेरेंट्स से बात करे, लेकिन इस बात से काव्या बहुत नाराज हो जाती है। दूसरी तरफ काव्या के पेरेंट्स को गौरव बहुत पसंद था। इसके बाद ये देखा जाता है कि कोको गौरव के घर में आता है और वो उसे मारने वाला था, लेकिन गौरव अपना दिमाग लगाकर कोको का ध्यान भटकाता है और उसे बेहोश करके अपने कार की डिक्की में छुपा देता है। लेकिन इसके बाद ही गौरव का फ्रेंड दीक्षित वहाँ पर आता है और वो गौरव के कार के डिक्की में कोको को देखता है और गलती से कोको उसके हाथों से छूट जाता है और फिर कोको दीक्षित को ही हॉस्टेज बना लेता है। लेकिन इसी दौरान काव्या के पेरेंट्स भी गौरव के घर में आए हुए थे और, और दूसरी तरफ गलती से दीक्षित के हाथों कोको की मौत हो जाती है और दीक्षित कोको के बॉडी को फिर से गौरव के कार के डिक्की में छुपा देता है और गौरव किसी तरीके से काव्या के पेरेंट्स का ध्यान भटकाता है। और दूसरी तरफ याकूब और उसके बाकी के टीम मेंबर्स भी मायामी पहुंच चुके थे और याकूब गौरव उर्फ ऋषि को ढूंढ लेता है और उसके घर में आकर वो लोग उसे मारने वाले थे, लेकिन तभी वहाँ पर काव्या आ जाती है। दरअसल काव्या को ये पता चला था कि गौरव ने काव्या के पेरेंट्स को उसकी और काव्या की शादी की बात कही थी, जिस बात से काव्या बहुत नाराज हो जाती है और वो इसी बारे में गौरव से बात करने के लिए आई थी। लेकिन घर में ऑलरेडी याकूब और बाकी यूनिट एक्स के एजेंट्स मौजूद थे और फिर याकूब गौरव और काव्या दोनों को ही बेहोश करके एक जगह पर बांध देते हैं और जब उन दोनों को होश आता है तो ऋषि उर्फ गौरव काव्या से इन सब के लिए माफी मांगता है और वो अपने बारे में काव्या को सारा सच कहता है और अपना असली नाम भी। काव्या इन सब के लिए ऋषि पर बहुत गुस्सा हो जाती है, लेकिन ऋषि अपने स्किल्स यूज करके खुद को और काव्या को छुड़ा लेता है और फिर वो लोग याकूब और उसके आदमियों के हाथों से बचकर वहाँ से निकल जाते हैं। और इन सारी मुसीबत में फंसने की वजह से काव्या पहले तो ऋषि पर बहुत नाराज होती है, लेकिन धीरे धीरे उसका गुस्सा शांत होता है और वो ऋषि की हालत को समझती है। फिर ऋषि और काव्या एक मोटेल में जाकर छुप कर रह रहे थे, लेकिन याकूब को ऋषि के लोकेशन के बारे में पता चल जाता है और याकूब ऋषि को जाकर पकड़ लेता है। लेकिन इसके बाद ऋषि याकूब से शांति से बात करता है और वो विजय के बारे में याकूब को सारी सच्चाई बताता है। वो कहता है कि उसके पास जो हार्ड ड्राइव है उसमें विजय के खिलाफ ही बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, लेकिन वो हार्ड ड्राइव से डेटा कलेक्ट करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, इसीलिए क्यों ना वो लोग एक साथ मिलकर विजय के खिलाफ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करें और फिर वो इंफॉर्मेशन ऋषि याकूब को दे देगा, जिसके बाद याकूब भी आजाद हो सकता है और याकूब भी ऋषि के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार हो जाता है। इसके बाद वो दोनों मिलकर एक बिल्डिंग में चोरी छुपे घुसते हैं, लेकिन वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड्स को उन लोगों के बारे में पता चल जाता है और वो लोग ऋषि को पकड़ने की कोशिश करते हैं और खतरा देखकर याकूब ऋषि को छोड़कर ही भाग जाता है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अहम मौके पर काव्या कार लेकर पहुंच जाती है और वो ऋषि को बचा लेती है। इसके बाद ऋषि और काव्या ऋषि के घर आते हैं और वो दोनों याकूब से लड़ने के लिए तैयार होते हैं और याकूब अपने आदमियों के साथ ऋषि के घर पहुंचता है और ऋषि से वो हार्ड ड्राइव मांगता है। इसके बाद ऋषि और काव्या मिलकर याकूब और उसके आदमियों का मुकाबला करते हैं और वो दोनों मिलकर याकूब के बहुत सारे लोगों को मारते हैं। लेकिन इसके बाद ऋषि याकूब और उसके साथ दो तीन और लोगों को छोड़ देता है और उसे धमकी देता है कि वो इस घर से चला जाए और वो हार्ड ड्राइव भी दे देता है। लेकिन घर से थोड़ी देर जाने के बाद याकूब को ये समझ में आता है कि ऋषि ने उसे असली हार्ड ड्राइव नहीं दिया। तो दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि दीक्षित याकूब के कार को टक्कर मारता है और याकूब और उसके आदमी जो कार चला रहे थे उसी कार में कोको का बॉडी भी था और सड़क के बीच ऐसे एक्सीडेंट होने की वजह से वहाँ पर पुलिस आती है और पुलिस आकर याकूब के कार के अंदर एक बॉडी देखती है, जिसके बाद वो लोग याकूब और उसके आदमियों को हिरासत में लेना चाह रही थी, लेकिन याकूब उन लोगों पर गोली चला देता है, जिसके वजह से पुलिस याकूब और उसके साथ सभी लोगों को मार डालती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि विजय अपने कुछ लोगों के साथ ऋषि के घर में पहुंचता है, लेकिन घर में तब ऋषि मौजूद नहीं था और फिर विजय के फोन में एक कॉल आता है और वो कॉल रिसीव करने के बाद ही वो घर ब्लास्ट हो जाता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ऋषि और काव्या इस शहर से काफी दूर चले गए थे और वो लोग हेमंत और पूजा खन्ना नाम के दो नए आइडेंटिटीज के साथ और गौरव कपूर के बहुत सारे पैसों के साथ एक नई जिंदगी शुरू करने वाले थे। और ये देखा जाता है कि स्पीड लिमिट वायोलेशन के वजह से पुलिस उन लोगों के कार को चेस करती है और ऋषि काव्या को कहता है कि अब उन लोगों की जिंदगी की एक नई एडवेंचर शुरू होगी और काव्या को भी बिल्कुल ऐसे ही एक लाइफ चाहिए थी, जिस बात से वो भी बहुत खुश होती है और ऋषि और काव्या अपनी नई जिंदगी शुरू करते हैं और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर ही खत्म हो जाती है।